इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है कि VOICE OF MP की पहल के बाद जो है लगातार किसानों के हित में जो है खबरें प्रकाशित करने के बाद भारतीय किसानों के हित में एक बड़ा फैसला सामने आया है, जिसमें उत्तर प्रदेश में चाइनीज़ लहसुन की बिक्री पर रोक लग चुकी है। जी हाँ, आपने सही सुना, चाइनीज़ लहसुन की बिक्री पर रोक लग चुकी है। जी हाँ, वो बैन हो चुकी है। यह फैसला क्यों लिया गया है, इसे जानने के लिए इस वीडियो के अंत तक बने रहिए। यूपी में हाईकोर्ट की लखनऊ बेंच ने एक महत्वपूर्ण फैसला लिया है, जिसमें चाइनीज लहसुन की बिक्री पर रोक लगा दी गई है। आपको बता दें कि इलाहाबाद हाईकोर्ट की लखनऊ खंडपीठ में शुक्रवार को खाद्य सुरक्षा और औषधि प्रशासन विभाग ने जजों के सामने ही याचिका की और से प्रस्तुत किए गए लहसुन को सील किया और जांच रिपोर्ट के लिए भेजा। कोर्ट ने राज्य सरकार से इस लहसुन की बिक्री पर प्रभावी रोक लगाने के लिए किए जा रहे प्रयासों के बाबत जानकारी मांगी है। साथ ही केंद्र सरकार से कहा है कि वह चाइनीज लहसुन पर प्रतिबंध लगाने संबंधित आदेश को पेश करें। मामले की अगली सुनवाई एक अक्टूबर को होगी। यह आदेश जस्टिस राजन राय एवं जस्टिस ओम प्रकाश शुक्ला की पीठ ने स्थानीय अधिवक्ता मोतीलाल यादव की ओर से दाखिल जनहित याचिका पर पारित किया है। याचिका ने कहा है कि चाइनीज लहसुन पर केंद्र सरकार 2024 में ही प्रतिबंध लगा चुकी है, क्योंकि यह स्वास्थ्य के लिए बहुत ही हानिकारक है। फिर भी यह बाजारों में खुलेआम बिक रहा है और सरकार लगाम नहीं लगा पा रही है। याची ने गुरुवार को सुनवाई के समय चिनहट बाजार से खरीदा आधा किलोग्राम लहसुन कोर्ट में पेश किया है। वहीं शुक्रवार को खाद्य सुरक्षा एवं औषधि विभाग ने बताया है कि सरकार इस प्रतिबंधित लहसुन पर रोक लगाने के लिए छापेमारी कर रही है। एक टोल फ्री नंबर भी जारी किया गया है जिस पर कोई भी शिकायत कर सकता है। इस पर कोर्ट ने सरकारी वकील से उक्त नंबर मिलाने को कहा, लेकिन वह व्यस्त बताता रहा और नहीं उठा। इस पर कोर्ट ने कहा कि सरकार को अधिक टोल फ्री नंबर जारी करने चाहिए। वह लहसुन को आमतौर पर आयुर्वेदिक डॉक्टर और डाइटिशियन इस्तेमाल करने की सलाह देते हैं, लेकिन भारतीय बाजारों में प्रतिबंधित चीनी लहसुन की बिक्री का मुद्दा चिंता का विषय है। इससे पहले चीनी नकली चावल, चीनी नकली अंडे और चीनी नकली नूडल्स को लेकर विवाद हुए थे। इन सभी उत्पादों को स्वास्थ्य के लिए हानिकारक घोषित किया गया था। चीन दुनिया का सबसे बड़ा लहसुन उत्पादक है, लेकिन इसके किसान लहसुन उगाने के लिए अत्यधिक कीटनाशक का इस्तेमाल करते हैं। इसे सेप्टिक टैंक के अंदर उगाया जाता है और चीनी लहसुन में फंगस पाए जाने की अक्सर खबरें आती हैं। वहीं आयुर्वेद में लहसुन को रक्तचाप से पीड़ित लोगों की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने वाली औषधि माना जाता है। कोई भी कल्पना कर सकता है कि धीमी जहर माने जाने वाले चीनी लहसुन को खाने से मरीजों को क्या परेशानी उठानी पड़ सकती है। भारतीय देशी लहसुन आकार में छोटे होते हैं, जबकि चीनी लहसुन की फली बड़ी होती है। देशी लहसुन की फली पतली और लंबी होती है।
चीनी लहसुन पूरी तरह से सफ़ेद दिखता है, जबकि देशी लहसुन की फली पीले रंग की होती है। चीनी लहसुन की गंध कम होती है, जबकि देशी लहसुन की फली में तेज गंध होती है। चीनी लहसुन की फली का आवरण हटाना आसान होता है, जबकि देशी लहसुन की फली के कई छिलके होते हैं और फली को निकालने में अधिक समय लगता है। अगर आप बाज़ार से लहसुन खरीदते हैं तो भारतीय लहसुन और चीनी लहसुन में अंतर करने में सावधानी बरतें। चीनी लहसुन सस्ता लग सकता है, जबकि भारतीय लहसुन महंगा हो सकता है। आप सभी को मेरी सलाह है कि सस्ते चीनी लहसुन के बहकावे में ना आए। वहीं इंडिया टीवी की एक रिपोर्ट में चाइनीज़ लहसुन को एक स्लो पॉइजन भी बताया है। ये था अब तक का अपडेट। लगातार ऐसी तमाम जानकारी और अपडेट्स के लिए बने रहिए VOICE OF MP और VOICE OF INDIA TV के साथ।